कट्टु नीटिना क्रमगलना प्रधानी नरिंद्र मोधियवरा नेत्रत्मदा केंद्र सरकाराईगा आगले काई गोंड़िदा है इनू कोरोना वाई नोश्कार मेरे पैरे देश्वासियों पुरा विश्व इस समय संकट के बहुत बड़े गंभीर दौर से गुजर रहा है आमतोर पर कभी जब कोई प्राकृतिक संकट आता है तो वो कुछ देशों या राज्यों तक ही सिमित रहता है लेकिन इस बार ये संकट ऐसा है जिसने विश्व भर में पूरी मानुजाती को संकट में डाल दिया है जब प्रथम विश्व युद्ध हुआ था जब वितिय विश्व युद्ध हुआ था तब भी इतने देश युद्ध से प्रभावित नहीं हुए थे जितने आज कोरोना की इस बिमारी से है पिछले दो महने से हम निरंतर दुनिया भर से आ रहे कोरोना वाइरस से जुड़ी चिंताजनक खबरें देख रहे हैं सुन रहे हैं इन दो महनों में भारत के 130 करोड नागरिकों ने कोरोना जैसी बैश्विक महामरी का डटकर मुकाबला किया है सभी देश्वासियों ने आवश्यक सावधानिया बरतने का भरत्सक प्रयास भी किया है लेकिन बीते कुछ दिनों से एक ऐसा माहोल बन रहा है ऐसा लग रहा है जैसे हम संकर से बचे हुए है ऐसा लगता है सब ठीक है बैश्विक महामारी कोरोना से निश्चिंत हो जाने की ये सोच सही नहीं है इसलिए प्रतेग भारतवासी का सजग रहना सतक रहना बहुत आवशक है साथियों आपसे मैंने जब भी जो भी मांगा है मुझे कभी भी देश्वासियों ने निराश नहीं किया है ये आपके आसिरवात की ताकत है कि हम सम मिल करके अपने नरधारित लक्षों के तरफ आगे बढ़ रहे हैं प्रयास सफल भी होते हैं आज मैं आप सभी देश्वासियों से एक सो तीस करोर देश्वासियों से आप सब से कुछ मांगने आया हूं मुझे आपके आने वाले कुछ सब्ताः चाहिए आपका आने वाला कुछ समय चाहिए मेरे प्यारे देश्वासियों अभी तक विज्ञान कोरोना महामारी से बचने के लिए कोई निश्चित उपाई नहीं सुझा सका है और नहीं इसकी कोई वैक्सिन बन पाई है ऐसी स्थिति में हर किसी की चिंता बढ़ने बहुत स्वाभाविक है दुनिया के जिन देशों में कोरोना का वाइरस और उसका प्रभाव ज़्यादा देखा जा रहा है वहाँ अध्यन में एक और बात सामने आई है इन देशों में इस वैश्विक महामारी के फैलावे के इस ट्रैक रिकॉर्ड पर पूरी तरह नजर रखे हुए हैं हाला कि कुछ देश ऐसे भी हैं जिनों ने आवशक निर्ड़े भी किये और अपने यहां के लोगों को जादा से जादा आइसोलेट करके स्थीती को संभाला है और उसमें नागरीकों की भूमी का बहुत एहम रही है भारत जैसे 130 करोड की आबादी वाले देश के सामने और हम वो देश है जो विकास के लिए प्रैतने शिल देश है और हम जैसे देश पर करोणा का यह संकट सामाने बात नहीं है आज जब बड़े बड़े और विक्सित देशों में हम इस वैस्विक महामारी का व्यापक प्रभाव देख रहे हैं तो भारत पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा यह मानना गलत है और इसलिए इस वैस्विक महामारी का मुकाबला करने के लिए दो प्रमुग बातों की आवश्यक्ता है पहला संकल्प और दूसरा संयम संकल्प और संयम आज एक सो तीस करोर देशवासियों को अपना संकल्प और द्रड करना होगा कि हम इस वैस्विक महामारी को रोकने के लिए एक नागरिक के नाते अपने करतवय का पालन करेंगे केंद्र सरकार, राज सरकारों के दिशान, निर्दोशों का पूरी तरह से पालन करेंगे आज हमें ये संकल्प लेना होगा कि हम स्वयम संकर्मित होने से बचेंगे और दूसरों को भी संकर्मित होने से बचाएंगे साथियों इस तरह की वैस्विक महामारी में एक ही मंत्र काम करता है हम स्वस्थ तो जग स्वस्थ हम स्वस्थ तो जग स्वस्थ ऐसी स्थिति में जब इस बिमारी की कोई दवा नहीं है तो हमारा खुद का स्वस्थ बने रहना ये सबसे पहली आवश्यक्ता है इस बिमारी से बचने और खुद के स्वस्थ बने रहने के लिए दूसरी अनिवारियता है वो है सईयम और सईयम का तरीका क्या है बीड से बचना घर से बाहर निकलने से बचना आजकल जिसे सोशिल डिस्टंसिंग कहा जा रहा है कोरोना वैश्विक महामारी के इस दौर में ये सोशिल डिस्टंसिंग ये बहुती जादा आवशक है और कारगर भी है हमारा संकल्प और सईयम इस वैश्विक महामारी के प्रभाव को कम करने में बहुत बड़ी भूमी का निभाने वाला है और इसलिए अगर आपको लगता है कि आप ठीक है आपको कुछ नहीं होगा आप ऐसे ही मार्केट में घुनते रहेंगे सरकोपर जाते रहेंगे और कॉरोना से बचे रहेंगे मैं समझता हूँ तभी अपने घर से बहार निकलें जीतना संभव हो सके आप अपना काम चाहे बिजनेस से जुड़ा हो आफिस से जुड़ा हो हो सके तो अपने घर से ही करे जो सरकारी से वहों में है अस्पताल से जुड़े है जनप्रतिनी दी है जो मिडिया कर्मी है इनकी सक्रियता तो आवशक है लेकिन समाज के बाकी सभी लोगों को खुद को बाकी भीड़ार से बाकी समारों से आइसोलेट कर लेना चाहिए मेरा एक और आग्रह है कि हमारे परिवार में जो भी सिनियर सिटिजन्स हो साट पैसट वर्स की आयू के उपर के व्यक्ति हो वो आने वाले कुछ सब्ता तक गर से बाहर न निकले मैं फिर से आग्रह करता हूँ साट पैसट से उपर की आयू वाले हमारे सभी परिवार के जन गर से बाहर न निकले हो सकता है कि वर्तमान पीडि पुरानी कुछ बातों से परिचित नहीं होगी लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ मैं जो जब छोटा था उस समय हम अनुभव करते थे उस समय जब युद्धिकी स्थिती होती थी तो गाउं गाउं ब्लेक आउट किया जाता था सिशे पर भी कागज लगा दिया जाता था बंद लाइट बंद रखी जाती थी लोग रात भर चौकी करते थे और युद्ध न न हो तो भी साल में एक दो भार तो वहाँ के जो नगरपाली काई होती थी वह जागुरू भो करके ये ब्लेक आउट का दिल भी करवाती थी लोगों का आदत बनी रहे इसके इसके लिए प्रयास करती थी और इसलिए मैं आज प्रतेग देशवासी से एक और समर्थन माँग रहा ये हैं जनता करफ्यू जनता करफ्यू यानि जनता के लिए जनता द्वारा खुद पर लगाया गया करफ्यू इस रभी बार यानि दो दिन के बाद बाइस मार्च को बाइस मार्च रभी बार को सुबे साथ बजे से रात नव बजे तक सभी देशवास्यों को जनता करफ्यू का पालन करना है इस जनता करफ्यू के दर्म्यान कोई भी नागरीक गरों से बाहर न निकले न सडक पे जाए न महले में या सोसाइटी में इकत्रे हो अपने घरों में ही रहे हाँ जो आवशक सेवाँ से जुड़े हुए हैं उनको तो जाना ही पड़ेगा क्योंका बहुत बड़ा दाई तो होता है लेकिन एक नागरीक के नाते न हम जाए और हम देखने के लिए भी न जाए साथियों बाइस मार्च को हमारा ये प्रयास हमारे आत्मसईयम देश हित्मे कर्प्यवे पालन के संकल्पगा एक मजबूत प्रतीक होगा बाइस मार्च को जनता कर्प्यू की सफलता इसके अनुभव हमें आने वाली चुनौत्यों के लिए भी तैयार करेंगे मैं देश की सभी राज्यसरकारों से भी आगरे करूँगा कि वो जनता कर्प्यू का पालन कराने का नित्रुत्व करें हमारे देश में कई संगठन है NCC है NSS है कई वा संगठन है Civil Society है खेलकुत के संगठन है कई प्रकार के संगठन है धार्मिक संगठन है सामाजिक संगठन है सब कोई सबसे मैं अनुरोद करूँगा कि अभी से लेकर रभी बार तक इस जनता कर्फ्यू का संदेश लोगों तक पहुँचाएं लोगों को जागरुक करें आप ये भी कर सकते हर दिन दस नए लोगों को फोन करके आप इस वैश्विक महामारी के समझ में नागरिक को करने वाले काम जनता कर्फ्यू की बात उनको समझाएं, उनको बताएं मेरे प्यारे देश्वासियों ये जनता कर्फ्यू एक प्रकार्चे हमारे लिए भारत के लिए एक कसोटी की तरफ होगा ये कोरोना जैसी वैश्विक महामारी के खिराब लड़ाई के लिए भारत कितना तयार है ये देखने और परेखने का भी समया है आपके इन प्रयासों के बीच जनता कर्फ्यू के दिन 22 मार्च को रविवार को ही मैं आप से एक और सहीयोग चाहता हूं साथियों पिछले दो मेहनों से लाखों लोग अस्पतालों में एरपोर्ट पर दप्तरों में सहर की गलियों में दिन रात काम में जुटे हुए हैं चाहे डॉक्टर हो नर्सीज हो हस्पिटल का स्टाफ हो सफाई करने वाले हमारे भाई बहन हो एरलाइंस के करमचारी हो सरकारी करमचारी हो पुलीस कर्मी हो मीडिया कर्मी हो रेलवे, बस, आटो, रिक्षा की सुविदा से जुड़े लोग हो होम डिलिवरी करने वाले लोग हो ये लोग अपनी परवा न करते हुए दूसरों की सेवा में लगे हुए है आज की परिस्तितियां देखें तो ये सेवाएं सामान्य नहीं कही जा सकते हैं आज खुद भी इनके संक्रमित होने का पूरा खत्रा मोल लेते हैं बावजुद इसके ये अपना करतव्य भी निभा रहे है हर किसी की सेवा करने का प्रयास कर रहे हैं ये अपने आप में राष्ट रक्षक की तरह कोरोना महामारी और हमारे बीच में एक शक्ती बनकर के खड़े हैं देश ऐसे सब छोटे बड़े व्यक्तियों का संगठनों का कृतग्या है मैं चाहता हूँ कि 22 मार्च रविवार के दिन हम ऐसे सभी लोगों को धन्यवाद अर्पित करें और धन्यवाद अर्पित करने का तरीका भी देश के एक-एक व्यक्ति को जोड़ सकता है रविवार को यहने जन्ता करिफ्यू के दिन शाम को ठिक पांच बजे हम अपने घर के दरवाजे पर खड़े होकर या बालकनी में या खीडकियों के सामने खड़े होकर पांच मिनिट तक रविवार को शाम को पांच बजे पांच मिनिट तक ऐसे लोगों का आभार व्यक्त करेंगे और आभार कैसे व्यक्त करेंगे ताली बजा करके थाली बजा करके गंटी बजा करके हम उनके प्रति अपनी कृतग्यता व्यक्त करें कि आवाज से इसकी सुचना लोगों तक पहुंचाए सेवा पर्मो धर्म के हमारे संस्कारों को मानने वाले ऐसे देश्वास्यों के लिए हमें पूरी सद्धा के साथ अपने भाव व्यक्त करने चाहिए साथियों ताकि हमारी हुस्पिटल की व्यवस्थाओं को हमारे डॉक्टरों को हमारे परामेडिकल स्टाप को इस माहमारी के लिए प्राथ्विक्ता देने की सुविदा बने और इसलिए मेरा सभी देश्वास्यों से आगर ये भी है कि रूटीन चैवकप के लिए अस्पताल जाने की हमारी जो भी आदत रही हो उससे बचना चाहिए जितना बच सके बचना चाहिए आपको बहुत जरूरी लग रहा हो तो अपनी जान पहचान वाली डॉक्टर आपके फैमिली डॉक्टर या अपने रिस्तेदारी में जो डॉक्टर हो उनसे फोन कर फोन पर ही उनसे आवशक सला ले ले अगर आपने इलेक्टिव सर्जरी जो बहुत आवशक नहों ऐसी सर्जरी उसकी कोई डेट ले रखी है तो मेरा आगर है कि इसे भी आगे बढ़वा दें एक महिना बयात की तारीख ले दे साथियों इस वैश्वीक महमारी का अर्थ वबस्ता पर भी व्यापक प्रभाव पड़ रहा है कोरोना महमारी से उत्पन हो रही आर्थिक चुनोतियों को ध्यान में रखते हुए सरकार ने भारत सरकार के वित्त मत्री के नेत्रूत में फाइनास मिनिस्टर के नेत्रूत में सरकार ने एक COVID-19 Economic Response Task Force इसके गठन का फैसला लिया है यह Task Force सहरे Stakeholder से नियमित संपर्ग में रहते हुए फिडबेक लेते हुए हर परिस्थिती का आकलन करते हुए निकट भविश में फैसले लेगी है यह Task Force यह भी सुनिश्चित करेगी कि आर्थिक मुश्किलों को कम करने के लिए जितने भी कदम उठाये जाए उन पर प्रभावी रुप से अमल हो निश्चित तोर पर यह महामारी ने देश के मध्यमवर्क निम्न मध्यमवर्क और गरीब के आर्थिक हितों को भी गहरी ख्षती पहुँचा दी है संकर के इस समय में मेरा देश के व्यापारी जगत उच्च आएवर्क से भी आगरह है कि अगर संबव है तो आप जिन जिन लोगों से सेवाएं लेते हैं उनके आर्थिक हितों का ध्यान रखे हो सकता है आने वाले कुछ दिनों में ये लोग दप्तर न आप आएं आपके घर न आप आएं ऐसे में उनका वेतन न काटे पूरी मानवियता के साथ संबेदन सिलता के साथ फैसला ले हमेशा याद रखेगा उन्हें भी अपना परिवार चलाना है अपने परिवार को बिमारी से बचाना है मैं देश वाजियों को इस बात के लिए भी आस्वस्त करता हूँ कि देश में दूद खाने पिने का सामान दवाईयां जीवन के लिए जरूरी ऐसी आवश्यक चीजों की कमी ना हो इसके लिए तमाम कदम उठाये जा रहे हैं ये सप्लाई कभी रोका नहीं जाएगा इसलिए मेरा सभी देश वाजियों से याग्रह है कि जरूरी सामान संग्रह करने की होड न लगाए आप पहले जैसे करते हैं वैसे ही सामान रुपसे ही खरिदारी करें पैनिक बाइंग ये कता ही ठिक नहीं है उसको न करें सात्यों पिछले दो महनों में 130 करोर भारतियों ने देश के हर नागरिक ने देश के सामने ये जो संकट आया है उस संकट को देश वाजियों ने अपना संकट माना है भारत के लिए समाज के लिए देशवासियों से जो बन पड़ा है हर किसी ने किया है मुझे भरोसा है कि आने वाले समय में भी हम सभी देशवासी अपने कर्तवियों का अपने दाइत्वों का इसी तरह निर्वाह करते रहेंगे हाँ, मैं मानता हूँ कि ऐसे समय में कुछ कठिनाईयां भी आती है आशंकाओं और अफ्वाओं का बातावरन भी प्यदा होता है कई बार एक नागरिक के तौर पर हमारी अपेशाएं भी पूरी नहीं हो पाती फिर भी ये संकट इतना बड़ा है और वैश्विक है एक देश भी दूसरे देश को मदद नहीं कर पा रहा है ऐसी स्थिति में सारे देशवास्यों को इन दिक्कतों के बीच द्रड संकल्प के साथ इन कठिनाईयों का मुकाबला करने कई भी आवशक्ता है साथियो हमें अब भी अपना सारा सामर्थ खुद को बचाने के लिए कोरोना से बचने के लिए ही प्राथिक्ता देनी है आज देश में केंद्र सरकार हो राज्य सरकारे हो स्थानिय निकाय हो पंचायते हो जन प्रतिनिदी हो या फिर सिबिल सुसाइटी हर कोई अपने अपने तरीके से इस वैश्विक महामारी से बचने में अपना योगदान दे रहा है आपको भी अपना पूरा योगदान देना है यह आवशक है कि वैश्विक महामारी के इस वातावर्म में मानव जाती विजई हो भारत विजई हो मेरे पहरे देशवासियों कुछ दिन में नवरात्री का पर्वा आ रहा है ये शक्ति उपासना का पर्वा है भारत पूरी शक्ति के साथ आगे बढ़े इस संकल्प को ले करके आवश्चक संयम का पानन करते हुए आओ हम भी बचें देश भी बचाएं जग को भी बचाएं फिर एक बार मैं आग्रह करूँगा जन्ता कर्वियों के लिए मैं आग्रह करूँगा सेवा करने वालों का धन्यवाद करने के लिए आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद युद्ध से प्रभावित नहीं हुए थे जितने आज कोरोना की इस बिमारी से है आज मैं आप सभी देश वासियों से 130 करोर देश वासियों से आप सब से कुछ मांगने आया मुझे आपके आने वाले कुछ सब्ता चाहिए आपका आने वाला कुछ समय चाहिए अभी तक विज्ञान कोरोना महामारी से बचने के लिए कोई निश्चित उपाई नहीं सुजा सका है और नहीं इसकी कोई वैक्सिन बन पाई है ऐसी स्थिति में हर किसी की चिंता बढ़ने आपका प्रधानी नरेंद्र मोड यहुरू मात्नाडि दारे इडी मानव समोहाई दिक